Munawar Faruqui, ये नाम आजकल बहुत चर्चा में है और बहुत लोग बहुत कुछ बोल रहे हैं, पर एक्चुअल में बहुत कम लोगों को पता है कि क्या हुआ था। तो आज हम आपको बताएंगे कि एक्चुअली में क्या हुआ था और किस जोक की वजह से ये कंट्रोवर्सी शुरू हुई थी, और हम आपको वो जोक भी सुनाएंगे। हाय दोस्तों, मैं हूं अखिल गुप्ता और आपका Out and Out Videos में स्वागत है। दोस्तों बिना देर करे सीधे चलते हैं मुद्दे पर और मैं आपको पूरा केस समझाऊंगा। इस केस को ईजीली समझाने के लिए मैंने इस वीडियो को दो हिस्सों में डिवाइड किया है। पार्ट वन में मैं आपको बताऊंगा सिलसिलेवार तरीके से हुआ क्या था और मैं आपको वो जोक भी सुनाऊंगा जिसकी वजह से ये पूरा विवाद शुरू हुआ। पार्ट टू में मैं आपको कुछ सेलिब्रिटीज के रिएक्शन बताऊंगा और कुछ एग्जाम्पल्स की हेल्प से ये जानेंगे कि ये सही था या गलत, और फ्रांस के केस की भी बात करेंगे। तो प्लीज़ पूरी वीडियो देखना और आपको ये वीडियो पक्का पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं पूरी कहानी। बहुत लोगों को लगता है कि ये किस्सा एक जनवरी को शुरू हुआ, पर यह किस्सा शुरू हुआ था कुछ महीनों पहले, जब Munawar Faruqui ने स्टैंड अप कॉमेडी एक्ट करते वक्त कुछ जोक्स भगवान राम और माता सीता पे बनाए थे। इसके बाद इसके अगेंस्ट काफी लोगों ने आवाज उठाई थी और मुनव्वर के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज कराई गई थी। इसी दौरान ट्विटर पर अरेस्ट मुनव्वर ट्रेंड कर रहा था। इसी वजह से उनकी वो वीडियो क्लिप इंटरनेट से हटा दी गई, पर हमने काफी ढूंढा तो हमें वो ऑडियो क्लिप मिल गई। तो चलिए सुनते हैं कि उन्होंने एक्चुअली में कहा क्या था।
मेरा पिया घर आया ओ राम जी। लाइक अगर भगवान को रिस्पॉन्स करें वो गाना कैसा है ना, लाइक मेरा पिया घर आया ओ Ram ji, Ram ji don't give fuck about your पिया। लाइक, मेरा पिया घर आया राम जी, लाइक मैं चौदह साल से खुद घर नहीं गया। एंड अगर सीता ने सुन लिया, सीता ने सुन लिया तो वो तो डाउट करेगी कि if your husband is why you are updating my husband bitch. And Sita को तो माधुरी पे पहले से शक है। वो गाना है तेरा करूं गिन गिन, तो उसको लगा वनवास गिन रही है कि साल चौदह पे रुक गई है। <laughs>
दोस्तों इस ऑडियो क्लिप पर आपका क्या मानना है, प्लीज हमें कमेंट सेक्शन में बताना। इस इंसिडेंट और एक जनवरी के इंसिडेंट के बीच में एक घटना और हुई। मुनव्वर का एक शो था जयपुर में जिसको कैंसिल करा दिया गया प्रोटेस्ट की वजह से। फिर आया एक जनवरी, जबकि ये पूरी कहानी है। मुनव्वर का शो इंदौर में था, मुनरो कैफे में। वहां पर एकलव्य गौड़ और उनके कुछ साथी पहले से मौजूद थे। अब क्वेश्चन होगा, एकलव्य गौड़ है कौन? एकलव्य गौड़ BJP MLA मालिनी गौड़ के बेटे हैं, जो कि इंदौर की मेयर भी रह चुकी है। तो जैसे ही मुनव्वर स्टेज पर पहुंचे, एकलव्य ने उनका शो रोकने की कोशिश करी उनकी विवादित कॉमेडी की वजह से। इसके बाद एकलव्य और उनके साथी मुनव्वर और उनके चार दोस्तों को थाने ले गए, जहां पर उनका अरेस्ट कर लिया गया। मुनव्वर और उनके दोस्तों पर आईपीसी सेक्शन दो सौ पचानवे ए यानी कि रिलीजियस फीलिंग्स हर्ट करने, कोविड नाइनटीन में सोशल डिस्टेंसिंग का उल्लंघन करने के लिए धारा दो सौ उनहत्तर के तहत एफआईआर दर्ज की गई।
इस पूरे केस में एक बात नोट करने वाली है कि कई लोगों का कहना है कि मुनव्वर के साथ अरेस्ट करने से पहले मारपीट की गई एकलव्य और उनके साथियों द्वारा, पर एकलव्य का कहना है कि ये बात सरासर झूठ है और उनको बदनाम किया जा रहा है और इसकी अभी तक कोई वीडियो फुटेज भी बाहर नहीं है। ये पूरा किस्सा एक तारीख का है, यानी कि फ्राइडे का है, और कानून के हिसाब से जिसको भी अरेस्ट किया जाता है उसको 24 घंटे के अंदर अंदर लोकल कोर्ट में पेश किया जाता है। तो इसी के तहत मुनव्वर और उनके दोस्तों को लोकल कोर्ट में पेश किया गया दो तारीख यानी कि सैटरडे को, जहां पर उनकी बेल की अर्जी खारिज हो गई और उनको जुडिशियल कस्टडी में भेज दिया गया। अब इस पूरे इंसिडेंट में दो ग्रुप बट गए हैं। ग्रुप ए वो है जो मुनव्वर के साथ है, ग्रुप बी वो है जो मुनव्वर के खिलाफ है। ग्रुप ए का कहना है कि जोक्स को जोक्स की तरह ही लेना चाहिए और फ्रीडम ऑफ स्पीच की रिस्पेक्ट करनी चाहिए, और कुछ सेलिब्रिटीज भी मुनव्वर के सपोर्ट में आए, जैसे कि वीरदास ने ट्वीट किया कि आप हंसी और जोक्स को रोक नहीं सकते क्योंकि ये लोगों की ज़रूरत है और जितना आप जोक्स को रोकोगे, जितना आप ह्यूमर को रोकोगे, वो उतना बढ़ेंगे। एंड उन्होंने ये भी कहा कि कुछ टाइम बाद जो लोग जोक्स को रोकते हैं वो खुद जोक बन जाते हैं। वहीं वरुण ग्रोवर ने भी अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर लगाया कि आज एक कॉमेडियन को जेल हुई, लोगों की फ्रीडम ऑफ स्पीच पर रोक लगाई जा रही है, लोगों की सोचने की शक्ति पर रोक लगाई जा रही है। इसके अलावा ट्विटर पर जस्टिस फॉर मुनव्वर भी ट्रेंड कर रहा था। इसके ऑपोजिट ग्रुप बी, वो लोग जो मुनव्वर के अगेंस्ट है, उनका ये कहना है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पे आप कुछ भी नहीं कर सकते, कॉमेडी और रिलीजन को अलग रखना चाहिए, किसी के रिलीजियस बिलीव्स को हर्ट नहीं करना चाहिए। इसी ग्रुप के एक सदस्य है राजू श्रीवास्तव, जो कि जाने माने कॉमेडियन रह चुके हैं। उनका कहना है कि कॉमेडी के लिए कुछ और टॉपिक चूज करे जा सकते हैं, कुछ और अच्छे ह्यूमरस टॉपिक चूज किए जा सकते हैं, लाइफ को चूज किया जा सकता है, लाइफ के इंसिडेंट्स को चूज किया जा सकता है, बट रिलीजन को चूज करना वो गलत है। और इस ग्रुप का यह भी कहना है कि आईपीसी दो सौ पचानवे ए के तहत आप किसी भी रिलीजन पर अपशब्द नहीं कह सकते। दोस्तों, इस पूरे मुद्दे की गंभीरता को हम कुछ पास्ट एक्सपीरियंस के बेसिस पे भी समझ सकते हैं। रिसेंटली हमने देखा है कि चाहे वो बॉलीवुड हो, चाहे वो पॉलिटिकल पार्टी हो, चाहे वो कोई कॉमेडियन हो, धर्म के नाम पर कोई भी कुछ भी कर रहा है। पर यह बात सबको सोचनी चाहिए कि भारत जो है वो एक धर्म सेंसिटिव देश है, रिलीजन सेंसिटिव देश है। यहाँ पर कुछ भी धर्म के नाम पर करने से पहले सोचना चाहिए कि आप किसी और की फीलिंग्स को हर्ट ना कर रहे हो। अभी हमने रिसेंटली देखा फ्रांस में एक इंसिडेंट हुआ जो कि बहुत भयानक था, हम वो इंडिया में नहीं चाहते। फ्रांस में एक टीचर ने क्लास के दौरान कुछ बच्चों को प्रॉफिट मोहम्मद का एक कार्टून दिखाया, जिसके रिएक्शन में उस टीचर की हत्या कर दी गई और उसके बाद बहुत बड़े लेवल पे पूरे वर्ल्ड में प्रोटेस्ट और दंगे हुए। फ्रांस में तो रिलीजन पे मजाक बनाना गैर कानूनी भी नहीं है, तब भी वहां के हालात इतने बिगड़ गए थे। फ्रांस एक ऐसी कंट्री है जो किसी रिलीजन को नहीं मानती और इंडिया एक ऐसी कंट्री है जो हर रिलीजन को मानती है। सोचो इंडिया में इन इंसिडेंट की वजह से क्या क्या हो सकता है।
जब हम इंडिया की बात करते हैं तो लोग रिलीजन के मामले में काफ़ी सेंसिटिव है, तो कॉमेडी और रिलीजन जैसे टॉपिक दो अलग टॉपिक्स है, उनको अलग ही रहने देना चाहिए। क्योंकि हमने अभी फेब में देखा कि दिल्ली में इतने बड़े दंगे हुए और वो भी सिर्फ रिलीजन की वजह से। तो सोचिए अगर ये बढ़ता रहा तो और दंगे हो गए और हमारा देश दंगों के लिए तैयार नहीं है। हम कोविड की वजह से वैसे इकोनॉमिक क्राइसिस से जूझ रहे हैं और कोई दंगे हमें और पीछे खींचेंगे। और दोस्तों जो इनका इंपैक्ट होता है ना वो बहुत बड़ा होता है। न्यूज़ चैनल पे तो आ जाता है कि दस दुकानें जलाई गई, पर वो दस दुकानों के साथ कितनी फैमिलीज इंपैक्ट हुई, कितने लोग इंपैक्ट हुए, ये कोई नहीं आपको बताता। तो इनका जो इंपैक्ट होता है वो जनरेशन तक पड़ता है। तो प्लीज़ ऐसी कोई भी सिचुएशन को इंडिया में अवॉइड कीजिए। मैं फ्रीडम ऑफ स्पीच के खिलाफ नहीं हूँ, मैं किसी के अपमानजनक कमेंट करने के खिलाफ हूँ, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो कॉमेडियन हो, चाहे वो पॉलिटिकल पार्टी हो, चाहे वो कोई बॉलीवुड का एक्टर हो, चाहे वो पूरा बॉलीवुड हो। प्लीज़ ऐसी सिचुएशंस को अवॉइड करिए जिससे कॉन्फ्लिक्ट अराइज हो। बाकी आपको भी पता है दो तरीके के लोग तो होते ही है, एक होते हैं प्रोग्रेसिव, एक होते हैं रिग्रेसिव। प्रोग्रेसिव वो लोग होते हैं जो समाज में सुधार लाना चाहते हैं, समाज का हिस्सा बनकर उसको सुधारना चाहते हैं। रिग्रेसिव वो लोग होते हैं जिनको समाज की कोई परवाह नहीं होती, जो पीछे खींचना चाहते हैं समाज को और अपना ही एजेंडा सेल करना चाहते हैं। अब आपके ऊपर है आप किस सोच को रखते हैं। आपका इस पूरे इंसिडेंट पे क्या कहना है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। और अगर आपने ये वीडियो यहाँ तक देखी है इसका मतलब आपको ये वीडियो पसंद आई, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। टिल नेक्स्ट वीडियो, जय हिंद, जय भारत, बाय।